नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार नए video में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको उपयोग में लाए जाने वाले omnacortil 20 mg tablet के बारे में फुल जानकारी बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इस video को कट मत करना, यह बहुत नॉलेजेबल video है। तो दोस्तों, omnacortil 20 mg tablet का निर्माण मैक्लियोडज फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है। यह बहुत बढ़िया और ब्रांड दवा है। तो दोस्तों, इस एक पत्ता omnacortil 20 mg tablet में टोटल 10 टैबलेट दिए होते हैं और इस टैबलेट को डॉक्टर सलाह देते हैं। और दोस्तों, इस omnacortil 20 mg tablet का प्राइस इक्कीस रुपये उनासी पैसे है। कृपया ध्यान दीजिए, इसके प्राइस में उतार चढ़ाव हो सकते हैं। और दोस्तों, इस omnacortil 20 mg tablet को आप किसी भी मेडिकल से खरीद सकते हैं। अगर दोस्तों आपको यह omnacortil 20 mg tablet किसी मेडिकल या मार्केट में न मिले तो इसका कॉम्पोजिशन बताकर आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। और दोस्तों, इस omnacortil 20 mg tablet का कॉम्पोजिशन है प्रेडनिसोलोन है। तो दोस्तों, कॉम्पोजिशन का मतलब होता है कि इस omnacortil 20 mg tablet में ये सभी साल्ट मिलाया गया है। तो दोस्तों, इसके साथ हम और जानेंगे कि omnacortil 20 mg tablet का उपयोग किस बीमारी में उपयोग करने के लिए किया जाता है, इसका dose क्या है, यह कैसे काम करती है और इसके फ़ायदे और नुकसान क्या होते हैं। दोस्तों, इस video में ये सभी जानकारी बताएंगे। तो दोस्तों, इस video के साथ शुरू से अंत तक बने रहे। और इससे पहले आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द subscribe कर लेना और इसके साथ में बेल आइकन को भी इम्प्रेस कर लेना और video को भी Like कर देना एंड मेरे Instagram को भी फॉलो कर देना। मेरे Instagram का यूज़र नेम है dr anup kumar, या फिर इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर फॉलो कर देना और अपने भाई को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा मेडिकल से रिलेटेड video लाता रहता हूँ और आगे भी लाता रहूँगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं dr anup kumar। तो दोस्तों, हम सबसे पहले omnacortil 20 mg tablet के उपयोग के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, omnacortil 20 mg tablet का उपयोग अनेक प्रकार के बीमारियों को ठीक करने के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे omnacortil 20 mg tablet शरीर में सूजन पैदा करने वाले पदार्थों के स्राव को रोकता है। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को अर्थराइटिस है उसमें भी इसे दिए जाते हैं। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को लूपस है तो उसमें भी इसे यूज किया जाता है। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को सोराइसिस, अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसे अनेक प्रकार के इन्फ्लेमेटरी और एलर्जी की समस्या है तो उसमें भी इसे यूज किया जाता है। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी, खुजली, दमा, कफ, चर्म रोग, नेफ्रोटिक सिंड्रोम, आँखों से कीचड़ आना, आँखों में सूजन, गठिया, बर्साइटिस गठिया, घरघराहट, सिर में खुजली, जीभ में सूजन, फेफड़ों में सूजन है तो दोस्तों इन सभी बीमारियों का इलाज करने के लिए omnacortil 20 mg tablet का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं omnacortil 20 mg tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, हम सभी को पता है कि दवा के फ़ायदे के साथ साथ कुछ side effects भी होते हैं, तो उसे हम जान लेते हैं कि वो कौन-कौन से side effects होते हैं। जैसे omnacortil 20 mg tablet के सामान्य side effects है हड्डियों की डेंसिटी में कमी, पेट खराब होना, व्यवहार में बदलाव, मूड बदलना, वजन बढ़ना। तो दोस्तों यही side effects होते हैं। अगर दोस्तों side effects ज़्यादा देखने को मिलते हैं और वे जल्दी से ठीक नहीं होते हैं तो दोस्तों इस omnacortil 20 mg tablet को देना बंद करें और नज़दीकी किसी डॉक्टर से जल्द संपर्क करें जहां आपको फ़ौरन ट्रीटमेंट मिल सके। दोस्तों, अब हम बात करते हैं omnacortil 20 mg के डोज के बारे में। तो दोस्तों इस टैबलेट को डॉक्टर सलाह देते हैं और दोस्तों इस टैबलेट को देने से पहले मरीज के एज, बॉडी वेट और क्या-क्या कंडीशन है ये सभी देख कर दिया जाता है। और इस omnacortil टैबलेट को आप 18 इयर्स के ऊपर के मरीज को रोजाना एक गोली सुबह में दी जाती है और इस टैबलेट को खाना खाने के बाद दी जाती है। अगर कंडीशन ज़्यादा गंभीर है तो इसे आप दो टाइम भी दे सकते हैं या तो फिर आप अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं omnacortil 20 mg tablet कैसे काम करती है। omnacortil 20 mg tablet एक नॉन स्टेरॉयड दवा है जो शरीर के केमिकल मैसेंजर के उत्पादन को रोकता है, जिसके कारण इन्फ्लामेशन, सूजन और लाली तथा एलर्जी होता है। आई सो के दोस्तों, तो आपने omnacortil 20 mg tablet के बारे में जाना, तो आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने दोस्त के साथ शेयर कीजिए और नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।